Pension plan versus FD आपके लिए क्या सही है? कैसे तय करेंगे कि आपके रिटायरमेंट में pension plan से काम चलेगा या फिर आपके रिटायरमेंट में FD से काम चलेगा? क्या है इनके अलग-अलग फीचर, कौन कितनी इनकम देगा, जीवन में आपको 55 या 60 पर रिटायरमेंट के बाद कौन सा काम आएगा और किस बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट अच्छा या बुरा नहीं होता, ये आपकी अपनी सिचुएशन पर डिपेंड करता है। सो अंत तक वीडियो को देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, सो अगर वक्त कम है तो इसको आप सेव कर लीजिए। मैं हूं Viplav Majumdar from Planyourworld.com। मैंने प्लान योर वर्ल्ड इसीलिए बनाया क्योंकि 17 सालों में 15,000 फैमिलीज के साथ मैंने पाया कि आपका रिटायरमेंट कोई और प्लान कर ही नहीं सकता, because all you need is sufficient pension at all times. 60 की उम्र में भी अच्छी पेंशन आए आपके पास और 70 पे, 80 पे, 90 पे, और अगर मैम बाद में अकेली हैं तो उनके पास भी पेंशन अच्छी आनी चाहिए ताकि सम्मान रहे। और इस चीज़ को सिर्फ और सिर्फ एक इंसान खुद प्लान कर सकता है, बाकी सबके पास है एक प्लान, ठीक, जो कि स्कीम के रूप में वो सेल करते हैं। सो इसीलिए हम लोग आपके लिए लाइव सेशन चलाते हैं जहां पे मनी आईक्यू क्लास आप ट्यूसडे से थर्सडे 7:30 बजे से इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 3 दिन का सेशन होता है और सिर्फ और सिर्फ 299 से आप इसको कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप रिकॉर्डेड सेशन भी ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज योर ऑब्जेक्टिव, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है सबसे पहले हम उसको तय कर लें। क्या आपने कसम खाई हुई है कि आपको pension plan लेना है या आपने कसम खाया हुआ है कि आपको FD लेना है? कैसे तय करें हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? भाई ये प्रोडक्ट तो अपने आप में बिल्कुल अलग-अलग है, ठीक। अब मुद्दा ये आता है इन दोनों का मेरे जीवन में, आपके जीवन में इस्तेमाल क्या है। अल्टीमेटली आप पैसा सेव कर रहे हो, सो अगर इसकी बात हो रही है तो दैट मीन्स आफ्टर रिटायरमेंट आपकी लाइफ चलनी चाहिए। लाइफ किससे चलेगी? तो डायलॉग से नहीं चलेगी। भर भर के टीवी पे ऐड आएगा दोनों का, ले मत लेना आप बिना वीडियो देखे, और किसी एडवाइजर से पूछना नहीं है आप, क्योंकि कमीशन के चक्कर में बेच देगा दोनों। सो आपको ध्यान रखना है छोटी सी बात का, रिटायरमेंट का मतलब क्या है? डिग्निटी एट ऑल टाइम्स। घर किससे चलेगा? रिटायरमेंट का मतलब क्या हुआ? भाई साहब पूरे पैसे आपको चाहिए घर चलाने के। 1 तारीख को आपके घर में खर्चे की लिस्ट तो है लेकिन सैलरी नहीं है। सो अगर सैलरी नहीं है तो हमें पेंशन चाहिए, हमें पेंशन चाहिए। पेंशन वर्ड पे मत अटक जाना आप। पेंशन वर्ड हम लोगों ने सुना था नौकरी में और अब हम सुनते हैं पेंशन वर्ड से एक स्कीम, तो इसको हम लोग देखेंगे अभी लास्ट में।
Point is very simple, 60 की उम्र हो रिटायरमेंट की या 90 की, आपके पास सम्मानजनक पैसा चाहिए तो एक बात लिख लीजिए अपने सामने और उसको लिख लीजिए एज सफिशिएंट पेंशन। ये सफिशिएंट पेंशन चाहिए जो मेरे घर का खर्चा चला सके। सो, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, आइए देख लेते हैं। ये है आपका जीवन चक्र पूरे जीवन का। सो, आपने रिटायरमेंट के बाद, भाई हमें क्या लगता है पचास हजार की पेंशन मिल जाए, एक लाख की पेंशन मिल जाए, भाई साहब कुछ नहीं होगा। आपकी स्थिति जो भी हो, आप यहाँ पे हैं, यहाँ पे हैं उम्र वाइज, इस जगह पे हैं उम्र वाइज, साठ पे हैं, आपको आगे की पूरी लाइफ की पेंशन चाहिए। पेंशन का मतलब हुआ सम्मानजनक पैसे जिससे महीने का खर्चा चले। सो ये कैसे होगा? आपके पास आज की डेट में ये खर्चे हैं, क्या ये खर्चे कम हो जाएंगे रिटायरमेंट के बाद? क्या रिटायरमेंट के बाद पूरी जिंदगी हमने रिटायरमेंट से पहले कॉलर ऊपर करके चले, दिवाली आई खर्चा किया, होली आई खर्चा किया, रिटायरमेंट का मतलब कॉम्प्रोमाइज तो नहीं हो सकता। अच्छा, मैंने पाया एक चीज पिछले सत्रह सालों में, भारतीय इंसान सेविंग करता ही करता है। फिफ्टी परसेंट एफर्ट पूरे लगाते हैं हम लोग सेविंग में। आप कहोगे फिफ्टी परसेंट कैसे? पॉइंट क्या है? फिफ्टी परसेंट आपने सेविंग में लगाया, फिफ्टी परसेंट और उसको मैनेज करने में भी खुद ही लगना था। हमने क्या किया, दोस्त, भाई, रिश्तेदार, सीए, एडवाइज़र, इनसे पूछ लिया, जिनको कि कुछ नहीं आता अपने प्रोडक्ट के अलावा। आपके जीवन में कैसे फिट आएगा ये, that is important. Friends, ये खर्चे आपके जो भी हैं ना, इनकी एक लाइफस्टाइल है आपकी। आप सेम कंपनी का बिस्किट, सेम क्वांटिटी में मिल्क, सेम आटा, ये सब इस्तेमाल करेंगे तो भी आपके खर्चे बढ़ते जाएंगे। ना माने पिछले पाँच साल पहले का देख लीजिए, दस साल पहले का देख लीजिए। सो वो आप ही के, you are the better जज। आपका खर्चा अगर पचास हजार रुपये महीना है तो ये डबल होगा, हर दस साल में डबल होगा, ये बात याद रखिएगा। So this forms the first parameter for selection of any type of plan, whether it is pension, whether it is FD. अब मुद्दा ये है कि ये खर्चा तो कम होने वाला नहीं है। मतलब अगर पैंतालीस पे पचास हजार का खर्चा है तो नब्बे पे ये खर्चा महीने का दस लाख पचास हजार। आप कहोगे इतना ज्यादा? अरे जब पांच रुपए पसेरी मिलता था ना देसी घी, तो उस वक्त ये सोचना बड़ा भारी था कि तनख्वाह होगी एक लाख अगर, लेकिन आज सच्चाई है ना, तो इसका मतलब ये भी होगा। सो महंगाई से बच के आप नहीं रह सकते, आपके जीवन में ये रहेगा ही रहेगा। खर्चा कैसे आता है? ये ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है। अगर आपकी पेंशन ये है, क्यों मैंने ऐसे लाइन क्यों ड्रॉ की? pension plan का सबसे बड़ा स्कैम जो बताया नहीं जाता, क्या है स्कैम आपके लिए? जो पेंशन आपकी स्टार्ट होगी मरते दम तक वही पेंशन रहेगी।
अगर आप किसी से बोलिए कि 22 साल की उम्र में सैलरी आ जाए और सैलरी जो भी होगी वो 60 की उम्र में भी सेम होगी, आप अग्री करोगे अपने बच्चे के लिए? नहीं करोगे आप। लेकिन पेंशन के मामले में हम सोचते हैं कि वो बढ़ेगी, नहीं बढ़ेगी, बिल्कुल भी नहीं बढ़ने वाली है। और आपके खर्चे अगर यूं बढ़ रहे हैं, क्या घर चला पाएंगे? 70-80 छोड़िए, 65 की उम्र में भी खर्चे नहीं चला सकते। अधिकतर इंडिया में लोग जो हैं उनके पास जो पैसे मिलेंगे रिटायरमेंट के बाद, that is sufficient for just 5 years after retirement. So ये स्थिति है। अब हम लोग आगे देखते हैं कि how pension plan works. Pension plan आपके दो फेजेस में काम करता है। एक फेज क्या है, ये आपकी रिटायरमेंट एज है। मान लीजिए 55 है या 60 है, जो भी है, 50 मान लीजिए, इट हार्डली मैटर्स। सो आपकी लाइफ यहां पे है एक 90 तक की, 70 80 90 कुछ भी आप प्लान कर लीजिए, लेकिन 90 से कम रखेंगे और 90 तक जी गए तो कौन संभालेगा? तो पैसा तो चाहिए, तो प्लानिंग तो अच्छी होनी चाहिए। आज की एज आपकी 45 ले लूं, 50 ले लूं, 55 ले लूं। अब मुद्दा क्या है, यहां से इस फेज को बोलते हैं अक्यूमुलेशन फेज। सो आप अक्यूमुलेशन में इन्वेस्ट करते हैं लगातार और यहां से आप पैसा इनकम को लेते हैं। तो दो फेज हो गए, कंफ्यूज मत होना आप। जब कोई पैकेज एक साथ बेचे कि आपके पास pension plan है, बहुत अच्छे से आप बाद में भी पेंशन ले पाएंगे, याद रखिएगा आपने पैसा इकट्ठा किया, पैसा बन गया, that is known as purchase price. Purchase price से आपने अगर एक्स कंपनी से इसको लिया है initial pension plan, purchase price के टाइम पे आप दूसरी कंपनी से भी ले सकते हैं। तो यहां पे तो हम वेल्थ बना रहे हैं। सो मिक्स मत करिएगा दोनों चीजों को, क्योंकि जैसे ही मिक्स करेंगे आपका होगा बहुत तगड़ा जेब कटने का इंतजाम। क्यों? क्योंकि इसका अगर आपने पैसा पहले विड्रॉ कर लिया, entire money is taxable, principal भी। और pension plan का जो रिटर्न होता है वो सबसे खराब रिटर्न होता है, क्योंकि आप इमोशनली बड़े हाई होते हैं कि अरे मेरी जीवन सिक्योर हो जाएगा। दूसरा पहलू, जब मैं इनकम की बात करता हूं तो ये इनकम है पूरी जिंदगी के लिए फिक्स्ड और खर्चे होंगे ये, तो क्या हमारा जीवन चलेगा इससे? सो ये तो इस तरह से काम करता है। मैं इसको कैलकुलेटर पे भी आपको दिखाऊंगा, सो बस बने रहिए वीडियो में। Now what is growing annuity? आपने हो सकता है इसको पहली बार सुना हो। ऐसी पेंशन जो इसका किसी pension plan से लेना देना नहीं है। ऐसी पेंशन जो ग्रोइंग है, हर साल आपको इसमें पैसा बढ़ के मिले। इसके ऊपर जल्दी ही एक वीडियो डिटेल में बनाऊंगा। याद रखिएगा, what you need is growing annuity. चाहे आप FD से प्लान करिए, चाहे म्यूचुअल फंड से प्लान करिए, चाहे पेंशन से प्लान करिए, but you need growing annuity, चाहे आप रेंटल से प्लान करिए। सो, अब देख लेते हैं FD कैसे काम करता है। FD में भी दो फेज हो गए आपके पास। सो, अगर मैं फर्स्ट फेज की बात करूं तो कहां पे आता है? अक्यूमुलेशन फेज में। सो अक्यूमुलेशन फेज में भी आपके पास अगर FD है और डिस्ट्रीब्यूशन में भी। सो अक्यूमुलेशन फेज में जो रिटर्न आएगा, एंटायर रिटर्न इज टैक्सेबल, ठीक। अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज की बात करूं तो यहां से जो इनकम आएगी वो भी टैक्सेबल आएगी। pension plan और इसमें एक फर्क क्या है बहुत बड़ा, आप pension plan का पैसा वंस अ पेंशन स्टार्ट्स, आप जीवन में उस पैसे को निकाल नहीं सकते अपने जीवन काल में। और अगर हाईएस्ट पेंशन आपने ली है तो वो पेंशन के चलते आपको कोई भी परचेज प्राइस वापस नहीं मिलेगा डेथ के बाद आपके नॉमिनी को। सो, याद रखें, इसके अंदर जो भी रिटर्न आप लेंगे, most of the time it gives you negative return after inflation, after inflation and after tax ये आपको कम पैसे देता है, ये बात याद रखिएगा। और सेम केस pension plan के साथ है। जब आप pension plan की बात करते हैं आपको बहुत तगड़ा नुकसान होता है। सेविंग आप लगातार करते हो, लेकिन क्या रिटायरमेंट पॉसिबल है? मैंने एक चीज पाई कि कोई भी फैमिली कम सेविंग नहीं करती, हर किसी ने ज्यादा ज्यादा सेविंग की है। प्रॉब्लम कहां है? बिना कंपेयर किए, बिना चीजों को जाने, बिना रिटायरमेंट को प्लान किए हम अपने लिए कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट ढूंढते हैं। So how to do retirement planning? Retirement planning normally एक आदमी कैसे करता है? retirement planning में आपकी उम्र है 42, ये आप 60 पे रिटायरमेंट लेंगे। सो, आपके मन में क्या आया, यहाँ पे तो मैं बहुत सारे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ और ये इन्वेस्टमेंट होने के बाद जो पैसा यहाँ पे इकट्ठा होगा उस तरह से लाइफ को जी लेंगे। क्या ये तरीका सही है? ये अप्रोच ही अपने आप में प्रॉब्लम वाली है। अगर मैं आपसे कहूं कि एक बच्चे को टेंथ का एग्जाम पास करना है तो जितना पढ़ेगा उतने का एग्जाम दे लेगा, चलेगा? आपके बच्चे को ये एडवाइस चलेगी? या आप कहोगे पूरा सिलेबस पहले देखो, उसके हिसाब से तैयारी करो, अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो। सो, आपको क्या करना है, ये है आपका सिलेबस। 60 से 90 की एज पे आपको कितनी इनकम चाहिए, जितनी इनकम चाहिए उसके अकॉर्डिंग इंडिया के जितने भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं इनकम के लिए, इन ऑप्शंस को एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, सारे ऑप्शंस को आप कंपेयर करें। और यही हम करते हैं लाइव सेशन में। क्यों? क्योंकि आपका फंड साइज डिपेंड करता है इसी के ऊपर। कैसे? आपसे अगर मैं कहूं कि आपको दिल्ली से बॉम्बे जाना है और दिल्ली से बॉम्बे जाने के लिए आपके पास संसाधन क्या-क्या है, यू हैव फ्लाइट, आपके पास है हेलीकॉप्टर, आपके पास है ट्रेन राजधानी, उसके बाद है आपके पास पैसेंजर ट्रेन, फिर है आपके पास कार, फिर है आपके पास बस, फिर है आपके पास बैलगाड़ी। आप कहोगे हर एक में टाइम अलग-अलग है और जितना स्लो उतना ज़्यादा टाइम। फंड डिपेंड करेगा किससे इनकम ले रहे हैं। So first stage is this, second stage is this. आपने फंड बनाया। नाउ जब आपने चुना कि कौन सा, देखिए पैरामीटर क्या है, पैरामीटर एक ही है, आपका जीवन अच्छा चलना चाहिए, आपके बाद मैम के पास पूरे पैसे होने चाहिए। सो पैरामीटर क्या है, ये इनकम आपके पास आए, और इस इनकम के लिए आपके पास दो स्ट्रैटेजी होती है। एक स्ट्रैटेजी है कॉर्पस बनाने की और दूसरी है इनकम बनाने की। डिटेल में इसको आपको डिस्कस करना हो तो लाइव सेशन में आप इसको डिस्कस करिए मेरे साथ ट्यूसडे से थर्सडे तक। याद रखिएगा, pension plan के अंदर पैसा मत फंसाइए। अगर आपको इमीडिएट इनकम की ज़रूरत नहीं है तो FD आपकी लाइफ में नहीं बनता। हम देख लेते हैं अब हमारा calculator जो हम लाइव सेशन में भी यूज़ करते हैं। अब देखिए ये कैसे काम करता है। यहाँ पे हमने ले लिया है कि आपके खर्चे पचास हज़ार हैं और आपकी एज है मान लेता हूँ फोर्टी फाइव। आज का खर्चा पचास हज़ार है, साठ की एज पे रिटायर होंगे। पाँच करोड़ के फंड के साथ आप रिटायर होना चाहते हैं। सात परसेंट का इन्फ्लेशन है, सात परसेंट का FD का रेट है। सो retirement के टाइम पे आपका महीने का खर्चा कितना होगा, एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये महीना। अब देख लेते हैं जीवन कैसे चलेगा। साठ पे रिटायर हो गए, पाँच करोड़ लेके, एक लाख सैंतीस हज़ार महीने का आपका खर्चा है। अब ये है fixed deposit, ये है pension plan. सो अब इसकी अगर मैं बात करूं तो आपके पास देखिए खर्चे आपके बढ़ते जा रहे हैं हर साल। पाँच करोड़ आपके सामने है, पहली चीज़ पाँच करोड़ आपको इकट्ठे करने पड़ेंगे। सो FD से आप, आप जब करते हैं तो आप देखिए कि यहाँ पे नेगेटिव हो गया रिटर्न्स आपको महीने के लिए, क्योंकि आपकी इनकम फिक्स्ड है एक।
अब हर महीने आपको ज़्यादा पैसे चाहिए और 50 परसेंट कम आ रहे हैं, तो आपके मन में एक सवाल आएगा कि भाई मैं विड्रॉ भी तो कर सकता हूँ, कर लीजिए विड्रॉ, पहले ही पैसा खत्म हो जाएगा। सो, ये बात एकदम ध्यान रखिएगा, फिर तो ये पैसा 20 साल भी शायद ना चले जब विड्रॉल एक्स्ट्रा लेंगे तो। दूसरा पॉइंट, जब हम pension plan पे आते हैं, pension plan में भी आपको लगातार एक फिक्स्ड पेंशन मिलेगी और आप अगर देखें तो 14 साल के बाद ये नेगेटिव होना शुरू हो गया। कैसे अपने खर्चे मैनेज करेंगे? सो, जब आप पेंशन और रिटायरमेंट की बात करते हैं, it is not a normal thing. Ultimately कोई ना कोई आपको एक प्लान सेल कर देगा। आपको retirement planning पूरी तरह से प्रॉपरली करनी चाहिए और इसके लिए आप नहीं पढ़ेंगे तो who is bothered? कोई इंसान है आपके जीवन में जो आपके रिटायरमेंट के टेंशन लेता हो, जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो? कोई भी नहीं। फोन बुक देख लीजिए, क्या आपका म्यूचुअल फंड एडवाइजर इंटरेस्टेड है, क्या बैंकर इंटरेस्टेड है? किसी को फर्क पड़ता है कि आपके घर में पैंसठ की उम्र में ठीक पैसे आए या उनको अपने प्लान बेचने हैं? So only you can become your financial adviser. So अगर आपको लर्निंग लेनी हो डिटेल में, ये कंपैरिजन टोटल में था FD and pension plan का, बट अगर आप retirement planning में इंटरेस्टेड हो और आप भी मानते हैं कि आपको पढ़ना चाहिए, मिलते हैं live session में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।